Hello and welcome to the second part of biology, we start straight away, echidna और platypus ये दो मैमल्स हैं जो कि अंडे देते हैं, normally, मैमल्स अंडे बिलकुल नहीं देते हैं, टेकी काडिया ऐसी मेडिकल कंडिशन है, जहां पे हर्ट बीट प्रती मिनिट सौ के उपर रहती है, हुगलीना जो है वो एक जेनरा है, प्रोटिस्ट का, और इन में खास बात है, इन आर्गिनिजम में, प्लान्ट और एनिमल दोनों की प्रॉपर्टीज, ट्रेट्स जो है, देखने को मिलते हैं, किड्नी के मेंन फंक्शन्स में एक है, बलड पी एच को रेगुलेट करना, मैटा वाले जो वीस्ट हैं बाडी से, उनको बाहर निकालना, और आस्माटिक प्रेशर जो है, बलड का मेंटेन करना, अलकोहल की ज्यादा कंजम्शन से हमें सिरासिस हो सकत जाती है, सो रेजरवायर में ये बड़ा नेश्रल कंट्रोल मेकानिजम है, नेक्स्ट इस बिगस्ट सिंगल सेल्ड आर्गनिजम इस अमीबा, और उनकी खास बात, उनका लोकोमोटरी आर्गन इस सीडो पोडिया, सीडो यानि, नकली, पोडिया यानि, पैर, नेक्स्ट इ ये एक मूवमेंट है, जो प्लांट्स करते हैं, अगर उनकी एक टच या कंटेक्ट का स्टिमिलिस मिलता है, तो वो मूव करते हैं, आपको याद होगा कि प्लांट की मूवमेंट को मेजर करने वाले इंस्ट्रुमेंट था, क्रेस्कोग्राफ, जो कि डिसकवर किया था, ज स्टिमिलिम होगा, तो आपको बैलन्स का ध्यान रखना है, बैल, नेक्स्ट इज, अलिफंट का जो टस्क है, हाथी के दांत, दियार, अपर, इंसीजर, हमने कल डेंटल फार्मूला किया था, तो बैलन्स का ध्यान रखना है, पीट वराइटी जो है, उसमें अरेजिनल प् जो है वो, वालफिया है, ब्लड ग्रूप प्रपोज किये थे सबसे पहले, लैंड स्टीनर ने, I guess, येर कुट बी 1904, और नए जो नवजात बच्चे होते हैं, तीन महीने तक के, उनकी स्टेडी को हम कहते हैं, नियो नेटल यानि की जो नया बच्चा पैदा हुआ है, जो प्रजेक्ट संकल्प कहीं साल पहले स्टार्ट हुआ था, तो इलिमिनेट एड्स, और अस्बेस्टोज के फाइबर के इनहलेशन से, एक डिजीज होता है, उसका नाम है, वाइट लंग डिजीज, और नमली ये फैक्टरीज में और ऐसी जगह पे ज्यादा देखने को मिलत है, इस इस अर निएस्ट एडिशन आफ हमाचल, 360 इन हिंदी, और थर्ड एडिशन, और मुच इंप्रूवड, और ये फैक्टरीज जो आप सिल्वर बुलेट में बहुत सारे कॉशन अपने देखें, वो इसी बुक से लिए गया था है, नेक्स्ट इस टैमी फ्लू, ये मे केल्शिम कारबाइड को जब मौशिर मिलता था, तो एक पुडिया जैसी केल्शिम कारबाइड की रखते थे, फ्रूट्स के अंदर जो पके नहीं होते थे, और इससे गैस निकलती है, असे टिलीन, बट अब यूज़ करते हम इथाईलिन गैस, विच इस मुच सेफर, अलि वक्सिनेशन के थूँ, 1796 में, और पहला एक्सपेरिमेंट इस बच्चे के उपर हुआ था, नेक्स्ट इस कैल पैसा सीवीड है, जिसमें काफी अच्छी किंटेंट रहती है, आयोडीन की, और हर्ट पेस मेकर्स में, जो हम रेडिया अक्टिव एलिमेंट यूज़ करते है इस उरेनियम, और एएग कर फंक्शन है, यह डिटेक्ट करता है, इलेक्टिकल अक्टिविटी इन दे ब्रेन, पार्थीनियम और एलिफंट ग्रास जो है, वो यूसफुल है, वाटर पॉलुशन को रोखने के लिए, खासकर जहां पे इंडिस्टियल इफ्लुइंट ज्या और कार्बन डियक्साइड और अक्सीजन मूव करते हैं, सेल मेंब्रेन के थूँ, और उस प्रोसेस को हम कहते हैं, जिफ्यूशन, जिके स्टैटिन मेडिसन यूज होती है, जहां पे हाई हर्ट यह उससे रिलेटेड डिजीज का रिस्क हो, एक्जेंपल इस सबसे फेमस इ जाता है, एड्रिनरिन, फाइट और फ्लाइट के लिए हमें यह प्रेरित करता है, सर्कुलेटरी सिस्टम आफ बलड वस डिसकवड बाई, विलियम हारवे, बीटा सल जो है, आईलेट साफ लेंगर हैं, जो पैंक्रियास में पाया जाता है, ठीक है, तो उससे इंसुलिन प गवरेंगा, उसको फ्लूरा कहते हैं, अगला पॉइंट इस आरबीसी, अगर बलड में ज्यादा हो जाते हैं, उसको बलता है, पॉली साइथिमिया, पॉली मतलब मैनी, साइथ यानि सेल्स, हैफरिन जो है वो एंटिकोगलेंट है, यानिकि बलड को वो क्लॉट नहीं होने देता है, तो हमारे बलड के अंदर भी रहता है, और लीचीज के अंदर भी देखने को मिलता है, क्रेस्ट को ग्राफ की बात हमने कर ली थी, टुबर कलासिस के लिए, बीसी जी वैक्सिन यूज़ करते हैं, बीसी जी जी बैसलिस, क्लेमिट, गिरिन, और बोरान इंक्रीज करता है, absorption of water and calcium in plants, तो अगर हम plant को calcium भी देते हैं, जैसे apple को calcium दे रहे हैं, तो boron भी देना पड़ता है, ताकि calcium absorb हो पाए, and fecema is caused by asbestos, इसके बारे में हमने एक point पहले भी किया, fecema मतलब आपको sans properly नहीं हा रहा है, so that is it, we still have time for test series, if you think you can avail, and that is it, thank you from our side, you can like and share the channel, good day!